नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Wrought Iron के बारे में। Wrought Iron आयरन का ही टाइप होता है और यह एक इंजीनियरिंग मटेरियल है और इंजीनियरिंग मटेरियल के अंतर्गत यह एक मेटालिक मटेरियल भी है और मेटालिक मटेरियल में ये फेरस मटेरियल के अंतर्गत आता है। Wrought Iron आयरन की प्योरेस्ट फॉर्म होती है। इसमें जो आयरन होता है वो कम से कम 99.5% तक हो सकता है और ये अधिकतम 99.9% तक भी आयरन इसमें जा सकता है। इसके अतिरिक्त Wrought Iron में जो दूसरी कंपोजिशन होती हैं उसमें कार्बन होता है जो तकरीबन जीरो दशमलव जीरो दो जीरो प्रतिशत के आसपास रहता है। सिलिकॉन जीरो दशमलव एक दो जीरो प्रतिशत के राउंड रहता है। सल्फर जीरो दशमलव जीरो एक आठ प्रतिशत तक हो सकता है। फास्फोरस की मौजूदगी इसमें जीरो दशमलव जीरो दो जीरो प्रतिशत होती है। इसके अतिरिक्त इसमें स्लैग होता है जीरो दशमलव जीरो सात जीरो प्रतिशत, बाकी जो है वो सारा इसमें आयरन होता है। अब बात करते हैं कि जो Wrought Iron है इसका जो मेल्टिंग टेम्परेचर है वो तकरीबन 1538 डिग्री के आसपास होता है, जो CAST IRON के मेल्टिंग टेम्परेचर से तकरीबन 300 डिग्री सेल्सियस ये ज़्यादा होता है। Wrought Iron को कैसे बनाया जाता है? जो माइंड आयरन और होते हैं जैसे red hematite, magnetite, limonite, iron pyrite या साइडराइट इत्यादि, इन सभी को कोक और फ्लक्स की मौजूदगी में BLAST FURNACE में डाला जाता है। BLAST FURNACE से हमें जो प्रोडक्ट मिलता है वो पिग आयरन मिलता है। तो इस पिग आयरन को फिर से पडलिंग फर्नेस में रीमेल्ट किया जाता है। पडलिंग फर्नेस अगर हम देखें ये रिवर्बरेटरी टाइप की होती है और इसमें जो हमें Wrought Iron मिलता है वो स्पंजी फॉर्म में होता है जिसे हम पडल्ड बॉल कहते हैं। उन पे फर्दर ट्रीटमेंट की जाती है, रोलिंग इत्यादि करते हैं ताकि जो हमें प्रॉपर्टी चाहिए Wrought Iron की वो हमें मिल जाए। तो फाइनली जो पडलिंग फर्नेस है इससे हमें Wrought Iron मिलता है। तो जैसा कि हमने बात की इसमें जो कार्बन है वो जीरो दशमलव जीरो दो जीरो प्रतिशत होता है क्योंकि इसमें कार्बन की मौजूदगी कम होती है और यही कारण है कि इसको, अ, हीटिंग के द्वारा हार्ड नहीं किया जा सकता। इसके अतिरिक्त अगर हम बात करते हैं इसमें जो दूसरी प्रॉपर्टी है ये एक टफ मटेरियल होता है मेलिएबल मटेरियल होता है और ये एक डक्टाइल मटेरियल होता है। डक्टाइल मटेरियल होने के कारण जो Wrought Iron है इससे हम वायर ड्राइंग कर सकते हैं, सीट इत्यादि इससे बनाई जा सकती हैं और Wrought Iron को हम बड़ी आसानी के साथ फोर्ज कर सकते हैं, रोल्ड कर सकते हैं या फिर वेल्ड किया जा सकता है डिजायर्ड शेप में। और Wrought Iron से जो भी प्रोडक्ट बनते हैं वो ज़्यादातर फोर्जिंग से ही बनते हैं और फोर्ज वेल्डिंग में जो Wrought Iron है उसका इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इसके बावजूद भी Wrought Iron में कुछ डिफेक्ट्स होते हैं, जैसे कोल्ड शॉर्टनेस या रेड शॉर्टनेस। ये दोनों इसमें मौजूद फास्फोरस और सल्फर की प्रेजेंस के कारण होते हैं। जो कोल्ड शॉर्टनेस होती है इस केस में जो ये मटेरियल है ये ब्रिटल हो जाता है, वीक हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप इसे हम कोल्ड वर्किंग में इस्तेमाल नहीं कर पाते। अगर रेड शॉर्टनेस मटेरियल में आ जाता है, ये बेसिकली ब्रिटलनेस के कारण आता है, जिससे ये जो मटेरियल है रेड हीट पर इस पे हम वर्किंग नहीं कर पाते और ये फोर्जिंग के लिए भी अनसूटेबल हो जाता है। इसलिए Wrought Iron पर कार्य करते समय हमें इन दोनों डिफेक्ट्स को ध्यान में रखते हुए प्रॉपरली कंट्रोल में प्रोसेस को करना होता है। और जो Wrought Iron है इसका इस्तेमाल हम कास्टिंग में भी नहीं करते, क्योंकि जो Wrought Iron है ये कास्टिंग के लिए सूटेबल मटेरियल नहीं है, क्योंकि ये जो मटेरियल है ये CAST IRON की तरह एलिवेटेड टेम्परेचर पर फ्यूज़ नहीं होता। जैसा हमने स्टार्टिंग में बात की कि जो Wrought Iron है इसका मेल्टिंग टेम्परेचर तकरीबन CAST IRON के मुकाबले ज़्यादा होता है। CAST IRON का अगर हम मेल्टिंग टेम्परेचर की बात करते हैं वो तकरीबन 1204 डिग्री के अराउंड होता है और इसका जो मेल्टिंग टेम्परेचर है वो 1538 डिग्री के अराउंड होता है, काफ़ी डिफरेंस है। तो यही कारण है कि जो Wrought Iron है ये कास्टिंग प्रोसेस के लिए सूटेबल नहीं रहता, इसको फ्यूज़ करना आसान नहीं होता, या कह सकते हैं CAST IRON की तरह इसको फ्यूज़ नहीं किया जा सकता। इसके अतिरिक्त जो Wrought Iron है ये सडन और एक्सेसिव जो शॉक्स हैं उसको भी ये विद स्टैंड नहीं कर पाता, बियर नहीं कर पाता। और इसकी जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है वो तकरीबन 250 मेगापास्कल से 500 मेगापास्कल के बीच में होती है और इसका जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है वो 300 मेगापास्कल के अराउंड रहता है। अब बात करते हैं कि जो Wrought Iron है इसको कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, इसकी एप्लीकेशन क्या होती है। Wrought Iron की अगर हम एप्लीकेशन की बात करते हैं तो बहुत सारी एप्लीकेशन हैं। अपने इर्द गिर्द हम देखते हैं कि बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो कास्ट Wrought Iron के बने होते हैं। इसका इस्तेमाल गार्डन ब्रिज बनाने में किया जाता है। गार्डन में इस्तेमाल होने वाले या होटल्स वगैरह में इस्तेमाल होने वाला जो फर्नीचर है, चेयर है, टेबल है, Wrought Iron से बनी होंगी, आपने देखा भी होगा।
ऑयल, स्टीम या वाटर पाइप्स भी इसके द्वारा बनाए जा सकते हैं। चेन बनाने में इसका इस्तेमाल होता है, रेलिंग बनाने में इसका इस्तेमाल होता है, जो गेट हैं वो भी Wrought Iron के बनाए जा सकते हैं। इसके अतिरिक्त अगर हम विस्तार से देखें, शिप बिल्डिंग में Wrought Iron का इस्तेमाल होता है, एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स बनाने में इसका इस्तेमाल होता है, नट्स और बोल्ट्स बनाने में इसका इस्तेमाल होता है, क्रेन हुक बनाने में, रेलवे ड्रॉ गियर्स में। तो ये बहुत सारी एप्लीकेशन है जो Wrought Iron की हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं। तो दोस्तों, जैसा हमने बात की कि जो Wrought Iron है ये एक इंजीनियरिंग मटेरियल है और इंजीनियरिंग मटेरियल मोस्टली दो तरह से हम कैटेगराइज करते हैं, मेटालिक और नॉन मेटालिक। तो उसमें ये मेटालिक मटेरियल के अंतर्गत आता है और जो मेटालिक मटेरियल है उसको भी हम दो तरह से मेन कैटेगराइजेशन करते हैं, फेरस और नॉन फेरस। तो उसमें ये नॉन फेरस मटेरियल के अंतर्गत आता है। तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया कि Wrought Iron की कंपोजिशन क्या है, कैसे इसको बनाया जाता है, क्यों इसे प्योरेस्ट फॉर्म कहा जाता है आयरन की, क्यों ये कास्टिंग के लिए सूटेबल नहीं है, इसमें क्या-क्या डिफेक्ट्स होते हैं, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं और इसकी क्या-क्या एप्लीकेशन होती हैं, कहाँ इसको इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।